पुलिस और गाजियाबाद पुलिस हमेश्वा विवादों में रही है। लेकिन ऐसा क्या किया कि पुलिस ने कि जिसकी गूज यूपी के देवर्या जिले से लेकर पूरे देश में हो गई है। पुलिस ने 30 साल बाद बेटे को उसकी मा से मिलवा कर अपने फर्ज को दो कदम आगे बढ़ाने का काम किया है। लोकडाउन में बेरुसकार होने के बाद काम की तलाश में महिला मेरर से मूतिन अगर पहुची थी। महिला को अपने जिले का नाम याद था लेकिन गाफ का नह पुलिस ने कई घंटों की कोशिश के बाद महिला के परिजनों से संपर्क में आई। महिला का बेटा रिस्तेदारों के साथ थाने पहुचा और मा को देखकर बिलक पड़ा। ये देखकर थाने में सभी पुलिस कर्मियों की आखे नम हो गई। इसके बाद कोटवाल ने इंटरनेट के माध्यम से दिवरिया के सभी थानों के नाम खोच कर एक एक करके महिला को सुनाए। महिला ने अपने गाफ बहसा का नाम पहचान लिया तब जाकर मोधी नगर पुलिस की सांस में सांस आई। तबी थाना प्रभारी ने बहसा गाफ प्रभाती का परिवार खुश हो गया और बेटा रविश कुमार अपने रिसिदारों के साथ मोधी नगर थाने पहुच गया और मा के पैरों पर गिर कर रोने लगा। ये भावुख पल देखकर मोधी नगर थाने में सभी पुलिस कर्मी भी भावुख हो गये। काफजी कारवाही के बाद महिला को परिवार को सुपुदर कर दिया गया। परिवार से मिलने के बाद महिला वाउस के परिवार वालों ने गाजियाबाद पुलिस को लाखो लाखो बधाईया दी और पुलिस का आभार वैक्ती गया। गाजियाबास से के नियूस के लिए सुनों खान की रिपोर्ट